sharukh khan की फिल्म pathaan ने कामयाबी के झंडे गाड़ दिए हैं। देश ही नहीं पूरी दुनिया में इस फिल्म की तारीफ हो रही है। ऐसे में यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav भी खुद को रोक नहीं पाए हैं। ट्वीट करके फिल्म की तारीफ कर दी। साथ ही भारतीय जनता पार्टी पर निशाना भी साधा और भाजपा की नकारात्मक राजनीति को तगड़ा जवाब दे डाला। Akhilesh Yadav ने लिखा, pathaan का सुपरहिट होना देश और दुनिया में सकारात्मक सोच की जीत और भाजपाई नकारात्मक राजनीति को जनता का करारा जवाब है। बॉलीवुड को काफी समय से बॉयकॉट का सामना करना पड़ रहा है, जिसको लेकर पहले भी Akhilesh Yadav खुलकर बोल चुके हैं। इससे पहले Akhilesh Yadav ने कहा था, फिल्म मनोरंजन का साधन है, लेकिन भाजपा सरकार ने इसे सियासी विचारधारा का हथकंडा बना लिया है। सिनेमा के विषय को ही नहीं, सिनेमा जगत को भी भाजपा की डर और अविश्वास फैलाने वाली नफरत की तलवार ने दो फाड़ किया जा रहा है। सार्थक सिनेमा उम्मीद और बदलाव लाता है, पर भाजपा ये नहीं चाहती। दरअसल फिल्म के रिलीज से पहले इसका खूब बॉयकॉट हो रहा था। pathaan के बेशर्म रंग के गाने में दीपिका पादुकोण ने भगवा बिकनी पहनी थी, जिस पर हिंदू संगठनों और बीजेपी के कई नेताओं ने आपत्ति जताई और इस फिल्म को बैन करने की मांग कर डाली। खूब विरोध किया गया, सिनेमाघरों में तोड़फोड़ हुई। एमपी के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने भी जनता से फिल्म न देखने की अपील कर डाली, लेकिन बावजूद इसके फिल्म सुपरहिट हुई और 600 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया। इस खबर में इतना ही। आप ये खबर bharat ek soch पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, यूपी की धुआंधार राजनीतिक खबरों के लिए bharat ek soch को सब्सक्राइब जरूर करिए और बगल वाली घंटी जरूर दबाइए, क्योंकि अगर आप एक बार नोटिफिकेशन बेल दबा देंगे तो आपको हमारे नए वीडियो की सूचना बिल्कुल मुफ्त में मिल जाएगी और आप जब चाहे जानकारी से भरा वीडियो अपनी मर्जी के मुताबिक देख पाएंगे। चलते हैं, जय भीम, जय भारत।